हेलो एब्रिवन, आपका स्वागत है अमारे यूटूब चैनल अंजली कुकिंग में, आज हम आपके लिए कर आए हैं मूनली के पकॉरे, पकॉरे तो अपने बनाए होंगे, लेकिन सिर्फ पत्ते का बनाए होंगे, पर आज मैं आपको बताऊंगे कि मूनली और उसके पत्ते बनाने की recipe सुरू करते हैं हमने यहाँ पे मुली को अच्छे से कद्दू कस कर लिया है और इसको वश्ट भकर लिया था जब हम यहाँ पे नरम पत्ते लिये इसको भी हमने बारिक काट कर लोगा है अब करेंगे इसमें अधोरे के पत्ते और मुली को और इसको थोड़ा दिर वोईल करेंगे अब हम डालaches। जब तक हम मुली वोईल होगा त Jupiter कम चाओल की तयारी कर लेते तो हमने यहाँ हमने आदे गंटे पहले ही पानी में भींगो लिया था अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे बिल्कुल बारिक पीस ना है और यह देखे हमारा मुली भी वोईल हो गया अब हम गैस को आप कर देंगा इसको रूम टेमप्रेशर में ठंडा होने के लिए और देखे मा मुली ज दालना है अगर आप ज्यादा नमक खाना चाहते तो डाल सकते थोड़ा खाना चाहते तो कम कर सकते अब हम डालेंगे इसमें हल्दी तो हल्दी हमने यहां पे डेट टेबली स्पून लिया है काली मीरिच हाफ टेबली स्पून जीरा वन टेबली स्पून अब हम लेंगे इस कर लिया है और देखे से मिक्स करना है और इसमें थोरा थोरा पानी भी आइड करते रहेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करना है बिल्कुल सॉफ्ट करना है इसको और बीच बीच में पानी भी एड करते रहने और देखिए हमारा डो जो है बिल्कुल पॉर्फेक्ट हो गया ह और देखिए इसका जो consistency जो बिल्कुल perfect है पकोरे बनाने के लिए अब हम एक कराई लेंगे इसमें हम refine oil डाल देंगे आप चाहे तो सरसो कब यूज कर सकते हैं और देखिए हमारा oil जो अच्छे से heat हो गया है अब हम इसमें एक करके सारे पकोरे को डाल देंगे और गैस को high और medium के बीच में ही रखना है गैस को ज़्यादा high भी नहीं करना है और low भी नहीं करना है अगर हम गैस को ज़्यादा high कर देंगे तो पकोरे जो है नीचे से जल जाएंगे और वो अच्छे नहीं लएंगे स्व पकौरे को हमेशा पल्टी करते रहना है कि हमारा पकौरा जोई अच्छे से से क्रिषिपी होते हैं और ये सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद भी होता है और देखिए हमारा पकॉरा जो है बन के रेडियो गया है अब हम इसको दूसरे बरतन में निकाल लेंगे देखिए बिलकुल गोल्डन ब्राउन कलर पर आया है बहुत ही अच्छा सुनेहरा कलर है इसका अब हम इसको दूसरे बरतन में सर्व कर लेंगे देखिए हमने इसको द लिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई